Hello friends, welcome to my channel Swati Arya. आप सभी को Swati Arya की तरफ से नवरात्रि की बहुत सारी शुभकामनाएँ दोस्तों। और आज मैं बना रही हूँ परफेक्ट माप के साथ सूजी का हलवा। बहुत ही आसान रेसिपी है दोस्तों, बहुत ही जो हलवा है बहुत ही Soft बना बनेगा और बहुत टेस्टी बनेगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो मैंने दोस्तों यहाँ पर लिया है पैन, उसमें डाला मैंने यहाँ पर तीन चम्मच घी, कुछ ड्राई फ्रूट्स मैंने यहाँ पर डाल दिए इसमें, ताकि जो है अच्छा टेस्ट आएगा ड्राई फ्रूट्स का जब घी में रोस्ट होते हैं। और साथ ही मैंने यहाँ पर रखी तपेली, इसमें डाला है मैंने तीन कप पानी, क्योंकि आज मैं एक कप सूजी से बना रही हूँ सूजी का हलवा। और पानी का रख दिया है बॉयल होने के लिए और गैस का फ्लेम मैंने एकदम लो रखा है। और ये देखिए दोस्तों, मैं यहाँ पर काजू, बादाम, किशमिश, जो भी ड्राई फ्रूट्स आप इसमें डालना चाहते हैं वो डाल सकते हैं। और ये देखिए हल्का सा ये रोस्ट हो गए, मैं इसको निकाल लेती हूँ। और सूजी डालेंगे इसमें। तो मैंने यहाँ पर एक कप सूजी ली है। सूजी आप कोई सी भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बारीक वाली या मोटी, जो भी आपके पास हो। तो मैंने यहाँ पर एक कप से थोड़ी सी कम डाली थी सूजी। और उसके साथ ही हम जितनी सूजी थी दोस्तों उतना ही हम अप्रोक्स घी लेंगे, उससे थोड़ा सा कम ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर देखिए उतनी से थोड़ा सा कम घी लिया है। और ये घर का घी है दोस्तों, जिसे मैंने घर पर बनाया है। और और इसको भी हम अच्छे से लो टू मीडियम फ्लेम पर सेकेंगे। और बहुत ही अच्छी खुशबू आती है दोस्तों जब सूजी को हम सेकते हैं। तो लो टू मीडियम फ्लेम पर लगातार इसको चलाते हुए सेकेंगे। और एक इसमें चीज़ डालेंगे दोस्तों, जिससे इसका टेस्ट है ना हलवे का बहुत अच्छा आएगा। तो मैंने यहाँ पर अच्छे से ना सूजी को रोस्ट कर रही हूँ, घी में सेक रही हूँ। लगातार चलाना है दोस्तों, आपको छोड़कर नहीं जाना है। और मैं यहाँ पर डाल रही हूँ दोस्तों इसके अंदर डेढ़ चम्मच के करीब मैंने डाला है बेसन। बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा इससे। तो मैंने यहाँ पर डेढ़ चम्मच डाला है दोस्तों बेसन, बहुत अच्छा टेस्ट आएगा, कलर बहुत अच्छा आएगा। और इसे भी हम लगातार चलाते हुए सेक लेंगे। और थोड़ा सा आप डार्क कलर या थोड़ा सा लाइट कलर आपकी पसंद के अनुसार आप कर सकते हैं दोस्तों। कई घरों में बहुत डार्क कलर का हलवा खाया जाता है और कई घरों में बहुत लाइट कलर का हलवा खाया जाता है। तो आप जितना भी आपको डार्क रखना हो उतना आप इसको सेक लो दोस्तों घी में अच्छे तरीके से। उसके बाद ये डाल दे एकदम बॉईल किया हुआ पानी। बहुत ही ध्यान से डालिएगा पानी दोस्तों। तो मैंने अच्छा उबलता हुआ पानी इसमें डाल दिया है सूजी के अंदर। और ये देखिए दोस्तों, जैसे हम इसमें डालेंगे ना पानी तो सूजी का दाना एकदम Soft हो जाएगा। सूजी का हलवा बहुत Soft बनेगा दोस्तों।
और ये प्रोसेस ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। हम कई बार क्या करते बनाते हलवा तो ऐसे डाल देते पानी, पर आप गर्म पानी करके डालिएगा हलवे में, उससे जो टेस्ट है ना हलवे का बहुत अच्छा आएगा। साथ ही जो हलवा है ना बहुत नरम बनेगा और हलवा ना सिर्फ़ एक घंटा, सात आठ घंटे तक भी दोस्तों हलवा ना बहुत Soft बना रहेगा। तो इस ट्रिक को आप फॉलो कीजिएगा और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और उसके साथ मैंने यहाँ पर डाल दी है एक कप सूजी के अकॉर्डिंग एक कप शक्कर डाल दी मैंने यहाँ पर। इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और आप देख सकते हैं दोस्तों, सूजी के हलवे का कलर कितना बढ़िया आया है। सूजी एकदम Soft सी हो गई है, एकदम मुलायम हो गई है। बहुत ही अच्छा बनेगा हलवा दोस्तों। अगर आप अभी आपको लग रहा होगा कि ये कैसा बनाया मैंने हलवा, लपसी से बनाया, पर वीडियो को फुल देखिएगा दोस्तों, बहुत ही अच्छा बनेगा हलवा। अच्छे से इसको मैंने मिक्स कर लिया है, गैस का फ्लेम एकदम मैंने मीडियम रखा है और इसको मैं अब कवर कर दूँगी ताकि जो है अच्छे से सब कुछ पक जाएगा। अब मैंने यहाँ पर ली दोस्तों दो इलायची। इलायची से हलवे का टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। तो मैंने यहाँ पर दो इलायची और चीनी को है ना ऐसे पीस रही हूँ यहाँ पर देखिए। अच्छे से पीस गई है दोस्तों। अब मैं इसमें यहाँ पर डाल दूँगी। साथ ही घर वालों से कुछ बात भी हो रही है। और इसको मैंने यहाँ पर डाल दिया है चम्मच में। और अब इसमें डाल देंगे हम ये इलायची। बाकी बचा था वो मिक्सचर, वो भी इसमें मैंने डाल दिया है इलायची का जो रह गया था पार्ट। और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम। और ये देखिए दोस्तों, कितना अच्छा बना है हलवा और बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही थी इसकी। परफेक्ट माप के साथ दोस्तों आज मैं आपके साथ शेयर किया है सूजी का हलवा। अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसको हम। ये देखिए कितना अच्छा बना है हलवा दोस्तों, बहुत ही Soft बनेगा। प्लीज़ दोस्तों एक लाइक, सब्सक्राइब और फॉलो ज़रूर कीजिएगा। मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब मैं इसे फिर से कवर करूँगी एकदम मीडियम फ्लेम पर। और जो ड्राई फ्रूट्स मैंने यहाँ पर घी में रोस्ट किए थे उसको मैं यहाँ पर थोड़ा सा मोटा मोटा काट लूँगी। काजू बादाम को यहाँ पे कट कर रही हूँ। देखिए इस स्टेप में यहाँ पर कट कर लिया है और बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है एकदम। इससे इसे देखिए घी छोड़ दिया है दोस्तों, ये देखिए। और कितना Soft बना है हलवा, ये देखिए दोस्तों। अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब मैं यहाँ पर डाल रही हूँ ड्राई फ्रूट्स। तो काजू बादाम किशमिश मैंने इसमें ऐसे डाल रही हूँ यहाँ पर और इसको मिक्स कर लेंगे दोस्तों। और बहुत ही आसान ट्रिक है दोस्तों, अच्छी लगी हो वीडियो तो प्लीज़ एक लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो हलवा बनकर तैयार हो गया है दोस्तों हमारा ये। अब चलिए मैं यहाँ पर निकाल लेती हूँ भोग माता रानी के लिए। और आज का आपको वीडियो अच्छा लगा दोस्तों तो प्लीज़ लाइक करना, सब्सक्राइब करना, शेयर करना। देखिए कितना Soft हलवा बनाया दोस्तों, बहुत ही Soft है। अब गैस को बंद कर देंगे, हलवा बनकर तैयार हो गया है दोस्तों। और और आपको अच्छा लगा वीडियो तो प्लीज़ दोस्तों लाइक और फॉलो ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। जय माता दी एंड प्लीज़ प्लीज़ फॉलो कीजिएगा। Thanks for watching. जय माता दी।